कैंसर का इलाज हुआ अब पेनलेस, और ऐसा संभव हुआ साइबर नाइफ S7 से। देश की पहली साइबर नाइफ S7 Meerut के मवाना रोड स्थित वालंटिस कैंसर हॉस्पिटल में मरीजों की सुविधा के लिए स्थापित की गई है।
मेरठ में पीएससी की 44वीं वाहिनी के सामने बस के एक गोदाम में भीषण आग लगने से क्षेत्र में सनसनी फैल गई। पास में ही पेट्रोल पंप भी है। इससे पूर्व बिजली बंबा बाईपास पर एक कार आग का गोला बन गई थी। कार की खिड़की से किसी तरह परिवार को बचाया जा सका। यह कार मोहद्दीनपुर निवासी सचिन की थी। भीषण गर्मी के चलते एकाएक ही मेरठ में आग लगने की घटनाओं में इजाफा देखने में आ रहा है। आज रविवार को ही दो बड़ी घटनाएं सामने आई। बस गोदाम के बारे में प्रथम दृष्टया यह जानकारी सामने आई है कि एक बस में वेल्डिंग का कार्य चल रहा था, तभी वहां खड़ी दूसरी बस में आग लग गई और देखते ही देखते वहां खड़ी अन्य बसें भी आग की चपेट में आ गई। First Bytetv के कैमरामैन ने अपने कैमरे में इस आग की भयावहता को कुछ इस तरह से कैद किया है, देखिए।
कोई बात नहीं।
इस घटना के बारे में प्रत्यक्षदर्शियों ने यह जानकारी दी।
मैं कारी अफ़ान कासमी, यहीं पास में मस्जिद है, उसका इमाम हूँ, जिम्मेदार हूँ मदरसे का।
कासमी साहब, ये जो आग लगी है, किसके कारखाने में आग लगी है, कितना एक नुकसान हो सकता है?
अभी ये इस आग का पता नहीं कहाँ से शुरू हुई, लेकिन आग लगी यहाँ से और उसके बाद फिर आगे जाने के बाद दर्जनों कारखानों में आग लगी। इसके पीछे झुग्गियाँ थी, सैकड़ों झुग्गियाँ थी, जो झुग्गियाँ बिल्कुल जलकर खाक हो गई और लोगों के कारखानों के नए नए चेचिस जल गए। आपके पीछे गाड़ियाँ खड़ी हैं, इसमें गाड़ियों में बहुत बड़ा नुकसान है, आगे तक बहुत बड़ा नुकसान है। 3 घंटे तक आग जलती रही, फायर ब्रिगेड का इंतजार करते रहे, फ़ोन करते रहे, फायर ब्रिगेड नहीं आई। उसके बाद जाकर 3 घंटे के बाद फायर ब्रिगेड आई है, तो उसके बाद कुछ जाकर कंट्रोल हुआ।
कासमी साहब,
यहाँ पर बस की बॉडियाँ, चेचिस बनते हैं, चेचिस आते हैं, उसकी बॉडियाँ तैयार होती हैं, कारों की डेंटिंग पेंटिंग का काम होता है, तो उन सब में आग लग गई।
कुछ लोग बता रहे हैं कि जो वेल्डिंग करते समय सिलेंडर फटा जिसके कारण आग लगी है, क्या
हो सकता है, इसकी मुझे जानकारी नहीं है।
कितनी बस और कितनी कारें जलने का अनुमान है?
देखिए, जहाँ हम खड़े हैं 3 चेचिस तो इन्हीं के जल गए नए बिल्कुल, और आगे तक कई लोगों के चेचिस और गाड़ियाँ जली हैं।
मेरा नाम आरिफ बस बॉडी मेकर है। मेरा बॉडी का गैरेज है। ये
आरबी जो आग लगी है वो कैसे लगी है और क्या
आग लगी है असलम चौधरी का गैरेज है हमारे पीछे, उसमें थोड़ी सी आग लगी थी जिसको उन्होंने लापरवाही बरतते हुए कवर ना करके वो बस ने आग पकड़ ली। उसके साथ साथ जितने बराबर में हमारा भी गैरेज है उसमें 4 गाड़ी हमारी तैयार खड़ी थी, उसके साथ साथ 50-60 झुग्गियाँ थी जो भी वो भी जल चुकी है। और हमारे पास फायर की NOC, हमने अपने इतने पानी का यूज़ करा, हमारे पास इतना बड़ा यूज वो नहीं है पानी का इंतजाम कि हम कवर कर सकते थे, वो हमने अपना यहाँ बाहर वाले गैरेज कवर करा, उससे वो भी सब टूट टाट गया जल्दबाजी में। हमारा ये आग लगी वेल्डिंग करने के, जो मैंने बताया असलम चौधरी का गैरेज है उसमें लड़के उनके वेल्ड कर रहे थे, छोटी सी आग लगी थी, उसे लापरवाही बरतते हुए पूरी गाड़ी ने आग पकड़ ली उनकी, फिर वो सारे आग फैल गई।
किस वजह से आग लगी है?
फायर विभाग की गाड़ी को सूचना देने के बाद भी नहीं
फायर वाले की गाड़ी जो उन्होंने लापरवाही बरती है, लगभग 2 से 2.5 घंटे बाद गाड़ी आई।
जान माल का नुकसान कितना हुआ?
देखो जी, माल का तो हमारे मेरे हिसाब से जो हमारा नुकसान है, मैं तो अपना अंदाजा बता दूँ, लगभग 2 करोड़ रुपए की गाड़ी आती जो तैयार खड़ी थी।
किसकी जान को हानि हुई?
जान के नहीं तो 2 बच्चे जो झुलस रहे थे उनको हमारा छोटा लड़का वो बचा के लेकर आया, कार उठाने गया था अपनी कार ना उठा के पहले उन बच्चों को लाया उठा।
अच्छा, कुल कितनी गाड़ियां थी इसके अंदर गैरेज में, कुछ पता चला आप?
देखो जी, हमारे गैरेज में कुल 6 गाड़ी खड़ी थी,
6 में से कितनी बची, कितनी जल गई?
उनमें 10-12 गाड़ी दूसरों की जिसके यहाँ लगी,
कोई गाड़ी नहीं बची। उसमें 2 गाड़ी आज उन्होंने जिनका आग लगी ना, उन्होंने आज जबरदस्ती 2 गाड़ी वहाँ पे खड़ी कर दी कि थोड़ी देर के लिए गाड़ी खड़ी कर रहे हैं अपनी, तो इस वजह से हमारी गाड़ी घिर चुकी थी, तो ताकि हम आग लगने अपनी गाड़ी भी नहीं निकाल पा सकते, रास्ता ही बंद हो गया था उसमें।
रास्ता बंद कर दिया उन्होंने।
और ये इन्हीं की लापरवाही है, मनोज है असलम चौधरी के यहाँ पर जो है, उनके पास जो लड़के काम कर रहे थे, कुछ उनकी लापरवाही, कुछ उसकी मनोज की लापरवाही।
जी। क्या ये बता, मनोज के ही सारी लापरवाही नजर आई सामने?
जी, सब उसी की लापरवाही है, क्योंकि जब वेल्डिंग कर थोड़ा पानी भी पास रखना चाहिए। दूसरी बात, जब छोटी सी आग लगी उसे कवर करते, मट्टी डालते, पानी डालते, कुछ भी डालते, जब विकराल रूप धारण कर लिया आग ने तो उसके बाद में बाल्टी लेगा, बाल्टी तो कहाँ कवर होगी आग।
क्या जो कारखाना आप बता रहे हैं वो रजिस्टर्ड है?
रिजवान, रिजवान,
ये हमारा कारखाना रजिस्टर्ड है, नहीं वो
नहीं, जो आप बता रहे हैं मनोज कारखाना
ए रिजवान,
फर्म रजिस्टर्ड है उनकी, चौधरी बस सर्विस के नाम से।
बोलो मत।
वो बस वाले हैं, उन्होंने अपना गैरेज कर रखा, जो अपना काम होता है गाड़ियों को अपना ही कराते हैं।
तेरा भी हुआ कुछ नुकसान?
सर, यहाँ जो आग लगी है अभी पीएससी के सामने, किन कारणों से लगी है और कितना इससे नुकसान हुआ है?
ये थाना लोहिया नगर में बहुत सारे गैराज और झुग्गी झोपड़ियों की सर लगी हुई थी, उसमें आग लगने की सूचना प्राप्त हुई। तत्काल फायर सर्विस की इस समय 7 गाड़ियां पहुंच करके काम कर रही हैं और आग को बुझाने की कार्रवाई प्रचलित है।
क्या लगता है सर, किस कारण से आग लगी?
अभी तो आग बुझने के बाद ही जानकारी की जाएगी तो बताया जाएगा आपको।
आकलन क्या हो सका है, कितने रुपए का नुकसान,
अब आप आग लगने के बाद ही पता पाएंगे, आकलन करने के बाद क्या है, अभी तो जानकारी नहीं प्राप्त हुई इस तरह की।
कोई जान मान की हानि? जो जहाँ पे आग लगी हुई है, क्या इस संस्थान में बॉडी के यहाँ कोई आग बुझाने का संयंत्र या कुछ ऐसा लगाया हुआ?
अब तो बाद में देखने के बाद, जानकारी करने के बाद पता किया जाएगा क्या था कि नहीं था।
सर कितनी गाड़ियों की सहायता ली गई है आग बुझाने का?
इसमें 7 गाड़ियां बिल्कुल जनपद की काम कर रही हैं और 4 गाड़ियां जो है गैर जनपदों से अभी घटनास्थल के लिए पहुंचने वाली हैं।
अच्छा, कुछ अलंकन हुआ सर, कितना का नुकसान हो सकता है?
अभी तो कुछ नहीं बताया जा सकता, जब तक बुझने के बाद, जानकारी करने के बाद बताया जाए।
गैराज मालिकों का नाम पता चला कुछ?
अभी कुछ नहीं जानकारी हो पाई है, अभी तो केवल आग बुझाने की कार्रवाई की जा रही है।
भाई हाथ नीचे करो।
नहीं देखिए, यहाँ पे झुग्गी मेनली बस्तियाँ थी और उसमें छोटा छोटा कुछ कारोबार लोग करते हैं, जिसकी वजह से वो एक्सीडेंटल कोई काटने का है, कोई मशीन का वर्क कर रहे हैं, जिसकी वजह से आग पकड़ी है। और यहाँ पे सारी
आ रही है यार साजिद।
इसे नीचे करना यार।
कच्ची शॉप्स या कुछ थी, तो जिसकी वजह से आग जल्दी पकड़ी है। पर अब फायर अंडर कंट्रोल है, ऑलमोस्ट आग बुझ चुकी है, पर आधा घंटा 40 मिनट और लगेगा पूरा एक एक चीज़, क्योंकि कुछ टायर भी हैं, कुछ इस टाइप का भी है, तो उसको सप्रेस करने में कोई भी जनहानि नहीं है और कोई भी पक्के मकानों या उस जगह पे आग नहीं पहुंची है। बाकी इसमें आगे जो भी हम लोग सर्वे करके कि क्या एग्जैक्टली क्या कारण है और क्या इश्यूज हैं, उसको फिर हम आपसे डिटेल में शेयर करेंगे।
सर पीछे भी काफी झुग्गी झोपड़ियां हैं, सैकड़ों झुग्गी झोपड़ियों में आग लगी सर।
नहीं, देखिए, यहाँ पे झुग्गी झोपड़ियाँ लगातार छोटी छोटी हैं, जिनमें एक में पकड़ी है तो ये रैक्सीन और कुछ कवर्स हैं जिसके ऊपर रहते हैं, तो जल्दी आग पकड़ी है, पर अब रुक गई है। और एक बार ये आग रुक जाए, हमारी पहली प्रायोरिटी है कि पूरी आग को पूरा कंट्रोल कर लें। कंट्रोल में है, पर 30-40 मिनट और उसको पूरा एक तरीके से नलीफाई करने में लगेगा। उसके बाद बाकी की चीज़ें जो होंगी, सर्वे या जो भी है, और नुकसान की क्षति का आकलन करते हुए फिर आप लोगों से शेयर करेंगे।
सर इसका कारण क्या मान रहे हैं आप?
नहीं, जो अभी प्रथम दृष्टया यही बताया गया है कि कोई या तो कोई जो वर्क करते रहते हैं या जो भी गैस का या कटिंग के लिए कुछ यूज़ करते हैं, उसकी वजह से कुछ ब्लास्ट हुआ, जो बताया गया है प्रथम दृष्टया। एक बार हम और ढंग से चेक कर लें, उसके बाद हम पूरी आपको एग्जैक्टली बता पाएंगे।
सर कुछ कारखाने में जो आग लगी थी वो कह रहे हैं कि 1.5 घंटा 2 घंटे देरी से फायर ब्रिगेड पहुंची है सूचना देने के बाद।
नहीं देखिए, 1.5 घंटे पहले की ये पकना है और अभी भी 10 फायर ब्रिगेड है, और ऐसा नहीं है जैसे ही सूचना मिली तत्काल फायर ब्रिगेड मूव कर दी।
उधर इस घटना से पूर्व बिजली बंबा बाईपास पर सचिन की कार आग के गोले में तब्दील हो गई। देखिए। इस खबर में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए Firstbyte.tv। नमस्कार।